ये देखिए, मैं आपके सामने इसको तोड़ के दिखाती हूँ। मैं इसको खा के आपको बताती हूँ। बहुत ही
Hey everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ गेहूँ के आटे से बनी हुई बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी वाली स्नैक्स की रेसिपी, जिसे आप अपने बच्चों को भी दे सकते हैं, आप ट्रैवल में भी यूज़ कर सकते हैं, आप स्टोर करके इसे वन मंथ तक के लिए रख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्नैक्स बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे वन कप के करीब गेहूं का आटा, उसमें मैं ऐड की हूँ रवा हाफ कप के करीब। उसके बाद नमक ऐड करेंगे हम स्वाद के अनुसार, अजवाइन डाली हूँ मैं, कस्तूरी मेथी क्रश करके डालेंगे। इस सबको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे हाथों से। उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर का जो पानी रहता है ना, वो घर का पीने का पानी रहता है, वैसा टेम्परेचर का पानी हम इसमें ऐड करेंगे। नॉर्मल टेम्परेचर का थोड़ा थोड़ा पानी हम ऐड करके इसका एक टाइट डो रेडी करेंगे। इसका नॉ जैसे चपाती का डो रेडी करते हैं ना, वैसा डो रेडी नहीं करना, इसका थोड़ा सा कड़ा डो रखना है। उसके बाद जब हमारा अच्छे से मिक्स हो जाएगा आटा, उसमें एक चम्मच के करीब हम मैं तेल ऐड की हूँ। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे तेल के साथ। फिर ऊपर से मैं तेल से ग्रीस करके इसको मैं दस मिनट के लिए रेस्ट होने दूँगी अपने डो को। उसके बाद हम इसको फिर से दस मिनट के बाद निकालेंगे, अच्छे से मसल के हम इसे मिक्स करेंगे। उसके बाद हम कुछ पार्ट में इसको डिवाइड कर देंगे, जिससे चपाती बनाने में आसान रहे। इसका हमें चपाती जैसा बनाना है। थिकनेस भी आप चपाती के जैसा ही रखिएगा, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए और ना बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। उसके बाद जब चपाती के जैसा बेल लेंगे, उसके बाद हम आपके पास अगर कुकिंग कटर है तो आप वैसा छोटे छोटे कुकिंग कटर से आप काट सकते हैं, नहीं तो आप किसी भी ढक्कन को लेके आप देख सकते हैं, जैसे काजू रहता है ना, काजू के शेप में आप इसे कट कर सकते हैं कॉर्नर से लेके। उसके बाद अगर आपको ऐसे कट करने में भी प्रॉब्लम हो रही है या फिर आपका मन नहीं कर रहा है तो आप चाकू ले लीजिए। चाकू से आप पहले स्ट्रेट उसको कट कीजिए, फिर उसको हम बगल से कट कर देंगे, जैसे नॉर्मल हम स्नैक्स वगैरह या फिर कुरकुरे वगैरह खाते हैं उस टाइप का। उसके बाद हम इसे एक डिज़ाइन भी दे सकते हैं, जैसे पास्ता वगैरह का डिज़ाइन रहता है वैसा आप डिज़ाइन भी दे सकते हैं। नहीं तो अगर आपको नॉर्मल चाहिए तो आप इसी हिसाब से इसको फ्राई कर सकते हैं। जब हमारा सब कट हो जाएगा, इसको हमें खुला नहीं छोड़ना है, इसको हमें एक कॉटन के कपड़े से ढक देना है। बाद बाकी बचा हुआ लोई का हम फिर से स्नैक बनाएंगे, वो भी दूसरे टाइप का हम बनाएंगे। दूसरा डिज़ाइन बनाने के लिए हम पहले रोटी को चपाती के जैसा अच्छे से बेल लेंगे, लेकिन चपाती के जैसा गोल नहीं बेलेंगे, हम पूरा एक ओवल शेप देंगे। उसके बाद हम ऑयल या घी लगा देंगे, उसको रोल कर देंगे हम अच्छे से। उसके बाद हम कट करेंगे। आप देख सकते हैं कितना कितना मोटा मैंने रखा है कटिंग का, आप उस हिसाब से कट कर दीजिए। उसके बाद हम एक एक करके पीस लेंगे, उसको फिंगर से हम हल्का सा प्रेस कर देंगे। फिर बेलन से दो से तीन बेलन देना है और आपका ये डिज़ाइन वाला जैसे खाजा रहता है ना, जिसको पता है खाजा क्या होता है, वो खाजा के जैसा एक आ जाएगा डिज़ाइन, बहुत ही अच्छा लगता है ये भी।
उसके बाद मैंने ऑयल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें थोड़ी सी लोई देख के आप चेक कर सकते हैं। तो लोई डालने के बाद वो ऊपर तैरने लगेगी, मीन्स हमारा ऑयल अच्छा टेम्परेचर में गर्म है। उसके बाद हम अपने सारे स्नैक्स को इसमें ऐड करेंगे और उसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। जब गोल्डन ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। ये कितना खास्ता बना है उसका साउंड आप सुन सकते हैं। इसी तरह से आप सारे स्नैक्स को आप तल लीजिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक। उसके बाद आपका बहुत ही टेस्टी वाला स्नैक्स रेडी है। आप इसे स्टोर कर लीजिए वन मंथ के लिए, बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में दीजिए, आप भी चाय के साथ इंजॉय कीजिए। इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर मेरी वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, फ्रेंड और फैमिली के साथ share kijiye. फिर मिलूंगी नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।